नमस्कार मित्रों, स्वागत आप सभी का। मैं डॉक्टर अभय सिंह राजपुरोहित और आप है Parigyaan Classes के ऑनलाइन नेटवर्क पर। मित्रों, चर्चा कर रहे हैं भारत का संविधान और भारत की राज व्यवस्था और संविधान का भाग पांच पढ़ रहे हैं, संघीय कार्यपालिका भारत सरकार पढ़ रहे हैं मित्रों। और भाग पांच में हम बात कर रहे हैं मित्रों भारत के संवैधानिक पदाधिकारियों की। हम अब तक पढ़ चुके हैं मित्रों भारत के राष्ट्रपति को, भारत के उपराष्ट्रपति को, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद को। और जब हमने प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद पढ़ा है मित्रों, इसका मतलब हमने संविधान का आर्टिकल 74 और 75 पढ़ लिया है। आइए इसी क्रम में संविधान के अनुच्छेद 76 आर्टिकल 76 में भारत के उस प्रथम विधि अधिकारी की चर्चा करें मित्रों, जिसे महान्यायवादी या अटॉर्नी जनरल के नाम से जाना जाता है। तो हमारा आज का प्रकरण है मित्रों, कौन है अटॉर्नी जनरल यानी महान्यायवादी और उसकी सहायक के रूप में सॉलिसिटर जनरल और अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल के क्या कार्य है, क्या कर्तव्य है। आइए इन तमाम बिंदुओं को आज जानें, समझें और पढ़ें। तो सबसे पहले चर्चा करें, हमारा आज का प्रकरण है मित्रों जिसका नाम है महान्यायवादी। हिंदी में इसको नाम दिया महान्यायवादी और इंग्लिश में इसके लिए एक शब्द प्रयुक्त होता है अटॉर्नी जनरल। अटॉर्नी जनरल। और संविधान में अनुच्छेद 76 में संविधान का आर्टिकल 76 अटॉर्नी जनरल का प्रावधान करता है। और चूंकि संविधान का आर्टिकल 76 अटॉर्नी जनरल, इसका मतलब अटॉर्नी जनरल का पद कैसा पद है मित्रों? तो आप कहेंगे कि अटॉर्नी जनरल एक संवैधानिक पद है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है। संवैधानिक पद से तात्पर्य क्या? तो आप कहेंगे ऐसा कोई भी व्यक्ति, ऐसी कोई भी संस्था, ऐसा कोई भी पद जिसका संविधान में उल्लेख है, जिसके नाम के आगे कोई ना कोई अनुच्छेद जुड़ा हुआ हो मित्रों, वो संवैधानिक पद कहलाता है। और कोई भी व्यक्ति और संस्था जिसका संविधान में उल्लेख नहीं है, जिसका संविधान में कोई अनुच्छेद नहीं है, इसका मतलब वो है गैर संवैधानिक, वो है संविधानेतर निकाय, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट। तो महान्यायवादी कैसा पद है? ये एक संवैधानिक पद है और संविधान का आर्टिकल 76 महान्यायवादी का प्रावधान करता है मित्रों। अगर इससे जुड़ा हुआ कोई प्रश्न आ जाए कि बताइए महान्यायवादी का पद किस देश के संविधान से प्रेरित है, तो हमारा जवाब होगा कि महान्यायवादी का पद इंग्लैंड से प्रभावित है। महान्यायवादी का पद इंग्लैंड से प्रेरित है मित्रों। कैसे, इसको समझें।
इंग्लैंड में यह व्यवस्था है मित्रों कि वहाँ के सम्राट की सहायता के लिए, इंग्लैंड के सम्राट को विधिक परामर्श देने के लिए और इंग्लैंड के सम्राट के विधिक प्रतिनिधि के रूप में एक पद सृजित किया गया है जो अटॉर्नी जनरल कहलाता है। तो इस तरह से आप देखिए, अटॉर्नी जनरल ब्रिटिश सरकार और ब्रिटिश संविधान की देन है। भारत के संदर्भ में बात करें मित्रों तो जब 1935 का अधिनियम बना था, मैं बात कर रहा हूँ मित्रों 1935 का एक्ट, तो इस 1935 के अधिनियम में इसी प्रकार एक एडवोकेट जनरल के पद का प्रावधान किया गया था। एडवोकेट जनरल क्या प्रावधान था कि भारत में गवर्नर जनरल को कानूनी सहायता और परामर्श देने हेतु एक एडवोकेट जनरल होगा। और कालांतर में जब हमारा संविधान बना तब इसी एडवोकेट जनरल को हमने महान्यायवादी नाम दे दिया। और इसी प्रकार महान्यायवादी की भांति राज्यों में भी वर्तमान में एक एडवोकेट जनरल होता है जो महाधिवक्ता के नाम से जाना जाता है। तो इस तरह से आप देखिए वर्तमान में भारत के संविधान में महान्यायवादी के पद का भी प्रावधान है और भारत के संविधान में एडवोकेट जनरल यानी महाधिवक्ता के पद का प्रावधान है। संघीय कार्यपालिका में आता है महान्यायवादी और राज्यों की कार्यपालिका में आता है महाधिवक्ता। तो इस तरह से आप देखिए ब्रिटिश सरकार से, इंग्लैंड के संविधान से प्रभावित है महान्यायवादी। 1935 के अधिनियम में भी महान्यायवादी के रूप में एडवोकेट जनरल के कर्तव्यों का प्रावधान था और हमने हमारे संविधान में भी इस महान्यायवादी के पद का प्रावधान किया है। तो किस देश के संविधान से प्रेरित और प्रभावित है महान्यायवादी? जवाब होगा इंग्लैंड से। परंतु एक अंतर है मित्रों, इंग्लैंड में जो महान्यायवादी होता है वो वहाँ की संसद का सदस्य होता है, वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होता है मित्रों। परंतु भारत का महान्यायवादी सांसद नहीं होता, भारत का महान्यायवादी संसद का सदस्य नहीं होता। भारत का महान्यायवादी कोई न कोई विधिवेता होता है, विधिक अधिकारी होता है, परंतु वो संसद का सदस्य नहीं होता, वो सांसद नहीं होता है। ये जरा सा अंतर है भारत और इंग्लैंड की संसदीय व्यवस्थाओं के संबंध में, थोड़ा आपको इसको भी ध्यान में रखना है। तो ये तो बात हुई मित्रों महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल, बहुत सामान्य सी बात पड़ी है। संविधान का अनुच्छेद 76 महान्यायवादी के पद का उल्लेख करता है। इसका मतलब महान्यायवादी एक संवैधानिक पद है और महान्यायवादी का पद कहाँ से प्रभावित और प्रेरित है? ये इंग्लैंड से प्रभावित और प्रेरित पद है। आइए अब जो पढ़े महान्यायवादी से जुड़ी हुई बहुत ही सामान्य सी बात है। सबसे पहले शुरुआत करते हैं मित्रों महान्यायवादी पद हेतु योग्यता। महान्यायवादी के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए? देखिए संविधान क्या कहता है। संविधान कहता है कि महान्यायवादी के लिए वही योग्यताएँ हैं जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश में होनी चाहिए, यानी सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान।
इसका मतलब सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश और महान्यायवादी के पद की योग्यताएं एक समान है। आइए देखें क्या-क्या योग्यताएं। तो योग्यताओं में नंबर एक, सबसे पहली योग्यता क्या है कि महान्यायवादी बनने वाला व्यक्ति भारत का नागरिक हो। तो नंबर एक, भारत का नागरिक हो। दूसरी शर्त क्या है महान्यायवादी बनने के लिए कि किसी भी उच्च न्यायालय में, किसी भी उच्च न्यायालय में, उच्च न्यायालय का मतलब आप समझ गए हाई कोर्ट में, किसी भी उच्च न्यायालय में क्या होना चाहिए, कम से कम पांच वर्षों से अधिक, यानी पांच वर्षों से अधिक समय तक क्या हो, न्यायाधीश रह चुका हो। पांच वर्षों से अधिक समय तक न्यायाधीश रह चुका हो, यानी न्यायाधीश के रूप में पांच साल से अधिक समय हो गए हो किसी भी हाई कोर्ट में। अगर ये योग्यता नहीं है तो आप कहेंगे अथवा में या में एक योग्यता और भी हो सकती है, और वो एक योग्यता है कि किसी भी हाई कोर्ट में, यानी किसी भी उच्च न्यायालय में अगर जज नहीं है तो चलेगा, लेकिन किसी भी न्यायालय में क्या हो, कम से भी कम दस वर्षों से अधिक समय तक, दस वर्षों से अधिक समय तक क्या हो, विधिवेता रह चुका हो, यानी वकालत का अनुभव हो, विधिवेता हो, यानी वकालत कर चुका हो, या वकील साहब के रूप में दस साल से ज्यादा समय हो गए हो हाई कोर्ट में अपनी सेवाएं देते हुए, या राष्ट्रपति की दृष्टि में क्या हो, प्रख्यात विधिवेता हो। यह एक शर्त और भी है कि राष्ट्रपति की दृष्टि में प्रख्यात विधिवेता हो, कानून का जानकार हो। तो ये कुछ सामान्य सी शर्तें हैं मित्रों भारत में महान्यायवादी बनने के लिए। वापस से देखिए, भारत का नागरिक हो, किसी भी हाई कोर्ट में पांच वर्षों से अधिक समय तक क्या हो, न्यायाधीश रह चुका हो, या किसी भी हाई कोर्ट में दस वर्षों से ज्यादा समय तक वकालत करने का अनुभव हो। और एक शर्त और भी है, योग्यता, राष्ट्रपति की दृष्टि में विधिवेता हो, दक्ष और प्रख्यात कानून का जानकार हो। ऐसी किसी भी योग्यता के आधार पर व्यक्ति को महान्यायवादी नियुक्त किया जा सकता है। तो सीधा सा अर्थ क्या निकला कि महान्यायवादी का पद राजनीतिक पद नहीं है मित्रों, महान्यायवादी का पद विधिक पद है। ये विधि अधिकारी है, जो कानून का ज्ञाता है, जो कानून का जानकार है, ऐसे व्यक्ति को महान्यायवादी बनाया जाता है। तो ये तो हो गई मित्रों महान्यायवादी पद हेतु योग्यताएं। आइए अब बात करें कि महान्यायवादी पद की नियुक्ति कौन करता है। महान्यायवादी की नियुक्ति हमारे संविधान के आर्टिकल 76 और 76 का सब क्लॉज 1 अनुच्छेद छिहत्तर एक में राष्ट्रपति की नियुक्ति के बारे में प्रावधान किया गया, माफ करें, महान्यायवादी की नियुक्ति के संबंध में प्रावधान किया गया है। और आर्टिकल 76 1 क्या कहता है कि महान्यायवादी की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा।
महान्यायवादी के पद की नियुक्ति किसके द्वारा की जाएगी? राष्ट्रपति के द्वारा। तो सामान्य शब्दों में पूछ ले कि बताइए महान्यायवादी को किसने नियुक्त किया? राष्ट्रपति ने। संविधान में कहां उल्लेख है? तो आप कहेंगे आर्टिकल 76 वन में इसकी नियुक्ति का प्रावधान है। परंतु राष्ट्रपति ये नियुक्ति अपने विवेक से नहीं करता है मित्रों, अपनी मर्जी से नहीं करेगा। कौन महान्यायवादी बनेगा ये तो भारत सरकार तय करती है। इसका मतलब राष्ट्रपति महान्यायवादी की नियुक्ति से पूर्व किससे परामर्श मांगेंगे? तो परामर्श मांगा जाएगा संघीय मंत्री परिषद के द्वारा, संघीय मंत्री परिषद से। अर्थात भारत के राष्ट्रपति परामर्श मांगेंगे भारत सरकार से, संघीय मंत्री परिषद से। संघीय मंत्री परिषद से तात्पर्य है भारत सरकार। तो कौन महान्यायवादी बनेगा यह तय तो मित्रों भारत सरकार करती है, भारत की संघीय मंत्री परिषद करेगी। और मंत्री परिषद जिस व्यक्ति के नाम को राष्ट्रपति के समक्ष भेजेगी, राष्ट्रपति उसे महान्यायवादी नियुक्त कर देंगे। तो वापस देखें, महान्यायवादी की नियुक्ति किसने की? तो जवाब होगा कि महान्यायवादी की नियुक्ति की है भारत के राष्ट्रपति ने। क्या राष्ट्रपति ने यह नियुक्ति अपनी मर्जी से और अपने विवेक से की? नहीं की। तो बताइए राष्ट्रपति ने किससे परामर्श मांगा? राष्ट्रपति ने परामर्श मांगा संघीय मंत्री परिषद से और भारत सरकार से। और इस तरह से संघीय मंत्री परिषद के परामर्श से राष्ट्रपति के द्वारा महान्यायवादी की नियुक्ति कर दी जाएगी। ये तो बात हो गई मित्रों नियुक्ति संबंधी प्रावधान। आइए अब बात करें कार्यकाल कितना, त्याग पत्र किसको देंगे, वेतन और भत्तों के क्या-क्या प्रावधान है, शपथ का क्या प्रावधान है और अन्य कार्य क्या-क्या है, जरा इनकी चर्चा कर लेते हैं। तो नियुक्ति के पश्चात अब बात करें मित्रों कि जो महान्यायवादी है इसका कार्यकाल कितना, पदावधि कितनी, कब तक ये अपने पद पर कार्य करेंगे। तो देखिए हमारे संविधान का आर्टिकल 76 और सब क्लॉज 4 अनुच्छेद छिहत्तर चार में महान्यायवादी के कार्यकाल के संबंध में प्रावधान है। और यहां पर आर्टिकल 76 4 क्या कहता है कि महान्यायवादी का जो कार्यकाल होगा वो कार्यकाल होगा राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत। देखिए शब्द क्या आया, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, यानी प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट। इसका मतलब राष्ट्रपति की इच्छा पर्यंत। प्रसाद पर्यंत को आप और भी क्या कह सकते हैं, इच्छा पर्यंत, अर्थात जब तक राष्ट्रपति चाहे तब तक। और राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत से यह भी तात्पर्य मित्रों कि महान्यायवादी का कार्यकाल निश्चित नहीं है, महान्यायवादी का कार्यकाल निर्धारित नहीं है, ये रहता है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत। और पर्दे के पीछे अगर मैं बात करूं तो भारत सरकार के प्रसाद पर्यंत। देखिए मंत्रिपरिषद के परामर्श पर इसको पद से हटाया भी जा सकता है। पद से कौन हटाएंगे? राष्ट्रपति। पर किसके कहने से हटा रहे हैं? संघीय मंत्रिपरिषद के कहने से हटा रहे हैं।
परंतु ध्यान रखना है, परीक्षा में जब भी सवाल आ जाए किसका कार्यकाल कितना, तो आप कहेंगे कि महान्यायवादी का कार्यकाल निश्चित नहीं है, कार्यकाल निर्धारित नहीं है, ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करता है। इसका मतलब इसको कभी भी इसके कार्यकाल के दौरान इसको इसके पद से हटाया जा सकता है और पद से हटाने का काम राष्ट्रपति करेंगे, भारत सरकार यानी संघीय मंत्रिपरिषद के कहने से ऐसा करेंगे। तो ये तो हो गया कार्यकाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत। चलें इसी क्रम में, क्या महान्यायवादी पद ग्रहण करने से पूर्व शपथ लेते हैं क्या? तो हमारा संविधान कहता है कि महान्यायवादी के लिए शपथ का कोई प्रावधान नहीं है। तो न महान्यायवादी किसी भी प्रकार की शपथ नहीं लेते हैं, न तो एक शपथ न दो शपथ, किसी भी प्रकार की शपथ नहीं लेते हैं, क्योंकि महान्यायवादी नियुक्त होता है मित्रों, और राष्ट्रपति ने सीधी इनकी नियुक्ति की है सरकार से पूछकर, तो एक नियुक्त पद है, इसलिए महान्यायवादी के लिए किसी भी प्रकार की शपथ का कोई भी उल्लेख या प्रावधान नहीं है। तो हमने बात की महान्यायवादी की नियुक्ति कैसे होगी, महान्यायवादी का कार्यकाल कितना, क्या महान्यायवादी शपथ लेंगे, तो जवाब होगा शपथ नहीं लेते हैं। इसी क्रम में महान्यायवादी अगर त्याग पत्र देना चाहे तो महान्यायवादी अपना त्याग पत्र भारत के राष्ट्रपति को प्रेषित करते हैं। तो राष्ट्रपति को संबोधित करके, राष्ट्रपति को प्रेषित करके महान्यायवादी अपना पद छोड़ सकते हैं। तो नियुक्ति भी राष्ट्रपति ने की और महान्यायवादी का त्याग पत्र भी राष्ट्रपति ने स्वीकार किया। अगर बात करें वेतन भत्तों की, वेतन और भत्ते, तो देखिए इसके वेतन भत्तों के बारे में प्रावधान है मित्रों कि महान्यायवादी के वेतन भत्ते राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित किए जाएंगे। तो इन्हें राष्ट्रपति के द्वारा निर्धारित वेतन भत्ते मिलते हैं। सामान्य शब्दों में मैं आपको यह बता दूं कि महान्यायवादी को जो वेतन भत्ते हैं वो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के समकक्ष मिलते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों के समान वेतन भत्ता रहता है महान्यायवादी का। परंतु संविधान में क्या लिखा हुआ है, तो आप कहेंगे संविधान के तहत महान्यायवादी के वेतन भत्ते राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित है, यानी जो राष्ट्रपति निर्धारित करेंगे वो वेतन भत्ते महान्यायवादी को मिलेंगे। तो ये कुछ सामान्य से बातें हो गई महान्यायवादी के लिए। आइए अब सबसे इंपॉर्टेंट बात करें जहां से परीक्षा में आपसे सवाल पूछा जा सकता है, और प्रश्न यह बनेगा मित्रों कि महान्यायवादी कार्य क्या करता है। यह है महत्वपूर्ण बात। यहां से परीक्षा में सवाल आ सकता है महान्यायवादी के कार्य। अब देखो कार्यों में समझो, नंबर एक, सबसे पहला काम यह मित्रों कि यह भारत का प्रथम विधि अधिकारी है। जब भी मैं शब्द इस्तेमाल करूं ना मित्रों भारत, आप यूं भी तो कह सकते हो संघ या संघ सरकार या केंद्रीय सरकार, बात तो एक ही हुई ना मित्रों। तो क्या है महान्यायवादी? भारत या संघ का प्रथम विधि अधिकारी है।
ये फर्स्ट लॉ ऑफिसर है, इसका पद भारत का प्रथम विधि अधिकारी के रूप में जाना जाता है। इससे से जुड़ी हुई दूसरी बात, आप कहोगे कि भारत सरकार का, भारत सरकार से मेरा तात्पर्य है कि ये संघ सरकार का विधिक सलाहकार है, लीगल एडवाइजर है, संघ सरकार का विधिक सलाहकार। और तीसरा काम देखो, ये भारत सरकार की तरफ से क्या करेगा, ये संघीय प्रतिनिधि के रूप में, ये संघीय प्रतिनिधि के रूप में क्या करेगा, मुकदमों की पैरवी करता है। संघीय प्रतिनिधि के रूप में मुकदमों की पैरवी करना यानी मुकदमे लड़ना, मुकदमों की पैरवी करना। अब क्रम से एक एक काम को वापस से समझें। देखो होता क्या है, आप जानते हो कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में भारत सरकार के विरुद्ध, भारत के किसी सरकारी विभाग के विरुद्ध अक्सर कोई ना कोई मुकदमे होते हैं जिसमें भारत सरकार या भारत सरकार का कोई सरकारी विभाग वादी या प्रतिवादी के रूप में आप जानते हैं कि न्यायालय में होता है। अब सरकार खुद तो मुकदमे लड़ने नहीं जाएगी मित्रों, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, भारत सरकार अपने वकील को भेजती है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में। तो भारत सरकार के प्रतिनिधि के रूप में, भारत सरकार के किसी सरकारी विभाग के प्रतिनिधि के रूप में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में मुकदमे लड़ने का काम कौन करेगा, ये महान्यायवादी करेगा। तो महान्यायवादी कौन हुआ, तो आप कहेंगे कि भारत सरकार का वकील है मित्रों। हमने अच्छे शब्दों में क्या कहा कि ये संघ सरकार का विधिक सलाहकार है, ये भारत सरकार को कानूनी परामर्श देने का काम करता है, ये भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी है। और जब कभी भी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में भारत सरकार के खिलाफ, भारत सरकार के किसी सरकारी विभाग के खिलाफ कोई भी मुकदमा होगा तो सरकार के प्रतिनिधि के रूप में वो मुकदमा लड़ने कौन जाएगा, महान्यायवादी जाता है। इसका मतलब महान्यायवादी बहुत भरोसेमंद और विश्वस्त वकील है मित्रों भारत सरकार का। अगर कोर्ट में महान्यायवादी मुकदमा हार रहे हैं, इसका मतलब वो मुकदमा भारत सरकार हार रही है। तो ये न केवल सुप्रीम कोर्ट में उपस्थित होते हैं मित्रों, महान्यायवादी हाई कोर्ट में भी उपस्थित होकर सरकार का पक्ष रखते हैं, सरकार की तरफ से मुकदमे लड़ेगा और सरकार की तरफ से पैरवी करता है। जब कभी भी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को सरकार का पक्ष जानना होता है मित्रों, ऐसी स्थिति में भी सरकार महान्यायवादी को अपने प्रतिनिधि के रूप में अदालत में उपस्थित करती है। तो देखिए कितना महत्वपूर्ण पद हुआ, ये कितना योग्य, दक्ष और आप कहोगे प्रख्यात विधिवेता होता है, और ये भारत सरकार का कितना विश्वस्त सरकारी, माफ करें, विधिक प्रतिनिधि है जो भारत सरकार की तरफ से मुकदमे लड़ता है। परंतु एक भ्रम है जो निकाल लेना मित्रों, ये मुकदमे लड़ता है भारत के भीतर, ये मुकदमे लड़ता है भारत में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में। अक्सर विद्यार्थियों को यह भ्रम हो जाता है मित्रों कि भारत के प्रतिनिधि के रूप में विदेशों में भी मुकदमे लड़ने जाता है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में। ऐसा नहीं है मित्रों, आप जानते हैं कि दुनिया में कोई भी देशों के मध्य विवाद हो तो मुकदमों का निस्तारण होता है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में। तो क्या भारत सरकार के प्रतिनिधि के रूप में भारत का महान्यायवादी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में भारत के प्रतिनिधि के रूप में मुकदमा लड़ने जाएगा क्या? आपको ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है मित्रों, संविधान में ऐसा कोई उल्लेख नहीं है। अगर कोई अंतर्राष्ट्रीय मुकदमा है, अगर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कोई मुकदमा है, तो भारत सरकार किसी भी वकील को अपना प्रतिनिधि बनाकर वहां भेज सकती है। जैसा आपने उदाहरण देखा होगा कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में एक मुकदमा हाल ही में भारत और पाकिस्तान के बीच में काफी चर्चित और विवादित रहा है। हमारे एक नौसैनिक जिसे पाकिस्तान ने गिरफ्तार कर लिया जासूसी का आरोप लगाकर, कुलभूषण जाधव आपने नाम सुना है, और पाकिस्तान के न्यायालय ने बिना सुनवाई की उसे मृत्युदंड की सजा सुनाई और उसके खिलाफ भारत सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में अपना मुकदमा दायर किया और भारत सरकार के वकील और प्रतिनिधि के रूप में हरीश साल्वे ने वो मुकदमा लड़ा और वो मुकदमा जीता और जाधव की फांसी पर रोक भी लग गई। तो यहां ध्यान रखना है, महान्यायवादी भारत के भीतर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में मुकदमे लड़ता है। महान्यायवादी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में भारत का प्रतिनिधि बनकर मुकदमे लड़ने नहीं जाता है। थोड़ा सा इस भ्रम को ठीक कर लेना है। तो ये हो गया मित्रों महान्यायवादी का कार्य। एक बार वापस से देखो, ये भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी है, ये भारत सरकार का विधिक सलाहकार भी है और ये भारत सरकार के वकील के रूप में भारत के सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में मुकदमे लड़ने जाएगा, मुकदमों की पैरवी करेगा। ये है महान्यायवादी का यानी अटॉर्नी जनरल का महत्वपूर्ण कार्य। अब इसी से जुड़ी हुई एक दो बातें और जान लेते हैं मित्रों, जो अक्सर परीक्षा में पूछी जाती है। हमारे संविधान का एक अनुच्छेद है मित्रों, आर्टिकल 88, अनुच्छेद 88। संविधान के आर्टिकल 88 में भी इसी महान्यायवादी के कुछ और कार्यों का और दायित्वों के संबंध में भी प्रावधान है मित्रों, और यह प्रश्न अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है। देखिए आर्टिकल 88 क्या कहता है कि महान्यायवादी को संसद के किसी भी सदन में, संसद के किसी भी सदन में, इसका मतलब लोकसभा और राज्यसभा में उपस्थित होने का अधिकार है। ये उपस्थित हो सकता है। ये दोनों में से किसी भी सदन की संसदीय कार्यवाही में भाग ले सकता है। ये संसदीय कार्यवाही में भाग ले सकता है। और क्या कर सकता है? ये दोनों में से किसी भी सदन में सरकार के प्रतिनिधि के रूप में अपने विचार और पक्ष प्रकट कर सकता है। तो इसको बोलने का अधिकार है। ये सरकार के प्रतिनिधि के रूप में अपने विचार और अपने पक्ष प्रकट करेगा। इसको संसद के दोनों सदनों की संसदीय कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार है, दोनों सदनों में उपस्थित होने और बैठने का अधिकार है। जब यह किसी भी सदन में उपस्थित होता है ना मित्रों, तब यह सत्ता पक्ष यानी भारत सरकार के प्रतिनिधि के रूप में उपस्थित होता है और ऐसी स्थिति में यह सत्ता पक्ष की टेबल पर बैठकर सरकार की तरफ से अपना पक्ष प्रकट करता है। इसके अलावा भी यदि महान्यायवादी किसी संसदीय समिति का सदस्य है, आप जानते हैं संसद में कई सारी समितियां हैं और यदि महान्यायवादी किसी संसदीय समिति का सदस्य है तो महान्यायवादी को संसदीय समिति की बैठकों में भी भाग लेने का और विचार प्रकट करने का अधिकार है। परंतु अब बता रहा हूं सबसे इंपॉर्टेंट बात, परंतु महान्यायवादी को संसद के किसी भी सदन में मतदान का अधिकार नहीं है। इसका सीधा सा अर्थ क्या निकला कि महान्यायवादी दोनों सदनों में उपस्थित हो सकता है, संसदीय कार्यवाही में भाग ले सकता है, संसद के किसी भी सदन में सरकार की तरफ से पक्ष और विचार प्रकट कर सकता है। ये किसी भी ऐसी संसदीय समिति में जिसका वो मेंबर है, वो संसदीय समिति की बैठकों में और कार्रवाई में भाग ले सकता है, परंतु इसको सदन में, संसद में मतदान करने का अधिकार नहीं है। यह है महत्वपूर्ण बात जो आपको याद रखनी है। और संविधान का कौन सा अनुच्छेद ऐसा प्रावधान करता है? तो हमारा जवाब होगा आर्टिकल 88, अनुच्छेद 88 में इसका प्रावधान किया गया है। एक और बड़ी महत्वपूर्ण बात है मित्रों जो आपको याद रखनी है। मैं बात कर रहा हूं संविधान का अनुच्छेद 105, संविधान का अनुच्छेद 105, और आप जानते हो कि संविधान का अनुच्छेद 105 सांसदों को विशेषाधिकार प्रदान करता है। सांसदों को विशेषाधिकार, जिसे आप संसदीय विशेषाधिकार भी कहते हो। और अनुच्छेद 105 क्या कहता है कि सांसदों को यह अधिकार है कि वो सदन में उपस्थित होकर अपना पक्ष प्रकट करेंगे। सांसदों को सदन में विचार और अभिव्यक्ति का अधिकार है। अब किसी भी सांसद ने सदन में क्या बोला, सांसद द्वारा बोले गए कथन और सांसद द्वारा किए गए कृत्य के आधार पर, याद रखना सदन में बोले गए कथन और किए गए कृत्य के आधार पर उसके विरुद्ध कोई विधिक कार्रवाई नहीं की जा सकती। यह अनुच्छेद 105 है जो सांसदों को विशेषाधिकार देता है। इसी तरह का विशेषाधिकार मित्रों महान्यायवादी को भी है। संविधान के अनुच्छेद 105(4 में, अनुच्छेद 105 और 4, इसमें महान्यायवादी को इसी भी प्रकार का विशेषाधिकार है। महान्यायवादी का विशेषाधिकार। और महान्यायवादी को क्या विशेष अधिकार है कि सांसदों की भांति महान्यायवादी भी यदि सदन में उपस्थित होकर विचार प्रकट करता है, भारत सरकार के प्रतिनिधि के रूप में अपना पक्ष प्रकट कर रहा है, तो इसके द्वारा बोले गए कथन और सदन के भीतर किए गए कृत्य के आधार पर महान्यायवादी के विरुद्ध विधिक कार्रवाई नहीं की जाएगी। ये विधिक कार्रवाई से उन्मुक्त रहेगा, मुक्त रहेगा। तो इसी भी प्रकार के संसदीय विशेषाधिकार महान्यायवादी को भी प्राप्त है। तो ध्यान रखना है कौन सा अनुच्छेद, अनुच्छेद 105(4 महान्यायवादी को इसी प्रकार की संसदीय विशेषाधिकार प्रदान करता है मित्रों।
तो इससे यह साबित हुआ कि महान्यायवादी एक प्रख्यात वकील है, महान्यायवादी भारत सरकार का एक भरोसेमंद और विश्वसनीय व्यक्ति है और यह भारत सरकार के प्रतिनिधि के रूप में अदालत में उपस्थित होता है। महान्यायवादी अदालत में जो भी बोलता है वो उसका निजी मत नहीं होता है मित्रों, वो भारत सरकार का मत होता है। वो भारत सरकार के मत को, भारत सरकार के विचार को और भारत सरकार की इच्छा को अदालत के समक्ष प्रस्तुत करता है। तो महान्यायवादी प्रतिनिधि है सरकार का, ये विधिक सलाहकार है, ये मुकदमे लड़ने का काम करता है और ये संसद में भी उपस्थित होता है, परंतु ये संसद का सदस्य नहीं है मित्रों, ये तो विधिक अधिकारी है और इसलिए इसको सदन के भीतर मतदान करने का अधिकार नहीं होता है। ये कुछ खास बातें हुई मित्रों महान्यायवादी के संबंध में। अब यहां कुछ फैक्ट जान लेते हैं, तथ्य। अगर आपसे पूछे कि बताइए भारत के प्रथम महान्यायवादी कौन थे, भारत के पहले अटॉर्नी जनरल, पहले महान्यायवादी कौन थे, तो हमारा जवाब होगा एम सी सीतलवाड़। ये भारत के पहले महान्यायवादी थे और इनका सबसे लंबा कार्यकाल भी रहा है मित्रों। सबसे लंबे कार्यकाल के रूप में महान्यायवादी रहने का रिकॉर्ड किसके नाम पर है? एम सी सीतलवाड़ के नाम पर है। तो सबसे लंबा कार्यकाल किसका? सीतलवाड़ का। और इसी तरह से करंट में पूछ ले कि बताइए वर्तमान में महान्यायवादी कौन, तो वर्तमान में भारत के महान्यायवादी है के के वेणुगोपाल। और के के वेणुगोपाल भारत के पंद्रहवें महान्यायवादी है, जरा इसको भी ध्यान में रखना है। पंद्रहवें महान्यायवादी के के वेणुगोपाल। तो प्रथम महान्यायवादी कौन? एम सी सीतलवाड़। और वर्तमान में भारत सरकार के महान्यायवादी कौन? के के वेणुगोपाल। तो ये तो बात हुई मित्रों महान्यायवादी की। अब एक चीज और समझ लेते हैं मित्रों, आप जानते हैं कि भारत सरकार के विरुद्ध इतने सारे मुकदमे, भारत सरकार के इतने सारे सरकारी वकील, क्या अकेला महान्यायवादी पूरे भारत सरकार के और सारे सरकारी विभागों के मुकदमे क्या अकेला लड़ सकता है क्या? क्या अकेला महान्यायवादी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में भारत सरकार की तरफ से प्रबल रूप से अपना पक्ष रखेगा क्या? तो यहां महान्यायवादी की मदद करने के लिए इसके सहायक और इसके सहयोगी के रूप में एक और पद सृजित कर लिया गया है जो सॉलिसिटर जनरल कहलाता है। और सॉलिसिटर जनरल के भी सहायक के रूप में अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल नियुक्त कर लिए जाते हैं। तो महान्यायवादी के सहायक के रूप में सॉलिसिटर जनरल और अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल भी कार्य करते हैं भारत में। आइए जानें कौन है ये सॉलिसिटर जनरल, कौन है ये अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल, कार्य क्या है, प्रावधान क्या है, इनसे जुड़ी कुछ और काम की बातें जान लेते हैं। तो अब मैं बात कर रहा हूं मित्रों उस व्यक्ति की जिसे भारत में सॉलिसिटर जनरल के नाम से जाना जाता है।
मैं उस व्यक्ति की चर्चा कर रहा हूं मित्रों जिसे भारत में सॉलिसिटर जनरल के नाम से पुकारते हैं। हिंदी में इसके लिए पृथक से कोई शब्द नहीं है मित्रों, यही शब्द प्रचलित है सॉलिसिटर जनरल, और इसका संविधान में कोई उल्लेख नहीं है। इस पद का संविधान में उल्लेख नहीं है। इसका मतलब सॉलिसिटर जनरल के लिए कोई भी अनुच्छेद नहीं है संविधान में। और आप जानते हैं किसी भी व्यक्ति और पद का यदि संविधान में उल्लेख नहीं है तो व्यक्ति और पद क्या कहलाएगा? तो आप कहेंगे वो व्यक्ति और पद कहलाता है गैर संवैधानिक पद। अब बताइए सॉलिसिटर जनरल कैसा पद है? तो आपका जवाब होगा कि सॉलिसिटर जनरल गैर संवैधानिक पद है, क्योंकि संविधान में कहीं भी सॉलिसिटर जनरल का शब्द का उल्लेख नहीं है और कहीं भी सॉलिसिटर का नाम और इसका अनुच्छेद नहीं है। तो महान्यायवादी तो संवैधानिक पद है मित्रों, संविधान के अनुच्छेद 76 में महान्यायवादी का उल्लेख है, पर आर्टिकल 76 में कहीं भी सॉलिसिटर जनरल पद का उल्लेख नहीं है। अब देखिए क्या है ये सॉलिसिटर जनरल, जरा इसको जान लेते हैं। सॉलिसिटर जनरल के लिए देखिए, आपके मन मस्तिष्क में एक सवाल आएगा मित्रों कि जब संविधान में कहीं भी सॉलिसिटर जनरल का उल्लेख नहीं है तो ये सॉलिसिटर जनरल का पद अस्तित्व में कैसे आया? तो देखिए मित्रों, हमारे संविधान में एक अनुच्छेद है 309, अनुच्छेद 309, और ये 309 क्या करता है? राष्ट्रपति को शक्तियां प्रदान करता है, राष्ट्रपति को शक्तियां प्रदान करता है विधिक क्षेत्र में। और देखिए भारत के राष्ट्रपति ने क्या किया, संविधान के अनुच्छेद 309 के तहत प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए इस सॉलिसिटर जनरल के पद का सृजन किया, प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग। तो अगर आपके, अगर आपसे इस तरह का प्रश्न आ जाए कि बताइए सॉलिसिटर जनरल का पद किस प्रावधान के तहत सृजित हुआ है, तो आप क्या कहेंगे कि भारत के राष्ट्रपति के द्वारा संविधान के अनुच्छेद 309 के तहत जो प्रदत्त शक्तियां हैं जो राष्ट्रपति को प्रदान की गई है, उन शक्तियों का इस्तेमाल करते हुए राष्ट्रपति महोदय के द्वारा सॉलिसिटर जनरल का पद सृजित किया गया है। तो सॉलिसिटर जनरल का पद संविधान में नहीं है। सॉलिसिटर जनरल का पद का प्रावधान तो राष्ट्रपति ने किया है और अनुच्छेद 309 की अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करते हुए इस पद का सृजन किया है। इसलिए सॉलिसिटर जनरल कैसा पद हो गया? ये एक गैर संवैधानिक पद है। अब देखिए सॉलिसिटर जनरल करता क्या है, पहले इसके कार्यों को जान लेते हैं। तो देखिए सॉलिसिटर जनरल भारत संघ का द्वितीय विधिक अधिकारी है। ये भारत का क्या है? द्वितीय विधि अधिकारी, क्योंकि प्रथम विधि अधिकारी तो हो गया मित्रों महान्यायवादी, और यह है महान्यायवादी का सहयोगी। इसलिए इसके कार्यों में आप क्या कहोगे कि सॉलिसिटर जनरल महान्यायवादी का सहायक है।
महान्यायवादी का असिस्टेंट है। और ये महान्यायवादी के सहायक के रूप में महान्यायवादी की मदद करते हुए भारत सरकार की तरफ से मुकदमे लड़ता है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में। तो महान्यायवादी के साथ रहते हुए, महान्यायवादी की मदद करते हुए, महान्यायवादी के सहायक के रूप में ये भी भारत सरकार की तरफ से मुकदमे लड़ेगा और भारत सरकार की तरफ से सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में पैरवी करेगा। तो महान्यायवादी प्रथम विधिक अधिकारी, सॉलिसिटर जनरल द्वितीयक विधिक अधिकारी। तो महान्यायवादी के कार्यों को सरल करने के लिए महान्यायवादी के सहायक के रूप में सॉलिसिटर जनरल के पद का प्रावधान किया गया है। एक बात और जान लेना मित्रों, महान्यायवादी एक ही व्यक्ति हो सकता है, परंतु कितने ही व्यक्तियों को सॉलिसिटर जनरल बनाया जा सकता है, कितने ही व्यक्तियों को। भारत सरकार चाहे तो एक और चाहे तो एक से ज्यादा व्यक्तियों को सॉलिसिटर जनरल के पद पर नियुक्त कर सकती है। संविधान में ऐसा कोई किसी प्रकार का प्रावधान नहीं है। तो क्या समझे हम कि महान्यायवादी की मदद करने के लिए ये सॉलिसिटर जनरल है और सॉलिसिटर जनरल महान्यायवादी के सहायक के रूप में मुकदमों की पैरवी करता है और ये भी भारत सरकार की तरफ से मुकदमे लड़ेंगे। तो देखिए, महान्यायवादी और सॉलिसिटर जनरल भारत सरकार के सरकारी वकील है, ये सरकार की तरफ से मुकदमे लड़ते हैं। ये दोनों ऐसा कोई मुकदमा नहीं लड़ सकते जो भारत सरकार के विरुद्ध हो। तो भारत सरकार के विरुद्ध कोई मुकदमा नहीं लड़ेंगे और ये सरकार की तरफ से मुकदमा लड़ेंगे। तो ये तो कुछ बातें हो गई मित्रों सॉलिसिटर जनरल के लिए। आइए अब इसकी नियुक्ति के बारे में भी जान लेते हैं कि सॉलिसिटर जनरल की नियुक्ति कौन करेगा। तो यहां इस बात को अच्छे से समझ लें कि सॉलिसिटर जनरल की नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं करेगा, राष्ट्रपति नहीं करेगा। देखो, राष्ट्रपति ने तो केवल और केवल क्या किया है, महान्यायवादी की नियुक्ति की है, राष्ट्रपति ने सॉलिसिटर जनरल की नियुक्ति नहीं की। तो किसने नियुक्ति की इसकी? तो आपका जवाब होगा कि सॉलिसिटर जनरल की नियुक्ति की जाती है भारत सरकार के द्वारा, भारत सरकार द्वारा। और चूंकि विधि मंत्रालय के अधीन काम करता है तो आप कहोगे कि इसकी नियुक्ति की गई है विधि मंत्रालय के द्वारा। तो कौन सॉलिसिटर जनरल होगा, ये कौन तय करेगा? ये भारत का विधि मंत्रालय तय करेगा, यानी ये भारत सरकार तय करेगी। तो नियुक्ति किसने की? भारत के विधि मंत्रालय ने की है। इसका कार्यकाल कितना रहेगा? तो कार्यकाल के संबंध में प्रावधान है मित्रों कि इसको तीन वर्ष तक के कार्यकाल हेतु सॉलिसिटर जनरल रखा जा सकता है। तो सामान्यतः इसका कार्यकाल है तीन वर्ष तक का। महान्यायवादी की तरह ही सॉलिसिटर जनरल के लिए भी किसी भी प्रकार की शपथ का कोई प्रावधान नहीं है।
तो ये भी शपथ नहीं लेंगे, ये सीधे के सीधे नियुक्त होंगे। तो शपथ में क्या कहोगे कि सॉलिसिटर जनरल के लिए शपथ का प्रावधान नहीं है। और अगर सॉलिसिटर जनरल अपने पद को त्यागना चाहे, त्यागपत्र देना चाहे, इस्तीफा देना चाहे, तो सॉलिसिटर जनरल अपना त्यागपत्र भेजेंगे विधि मंत्री को। तो इस तरह से विधि मंत्रालय को और विधि मंत्री को अपना त्यागपत्र देकर सॉलिसिटर जनरल समय से पहले अपने पद से मुक्त हो सकते हैं। तो एक बार वापस से समझें, सॉलिसिटर जनरल की चर्चा कर रहे हैं मित्रों। सॉलिसिटर जनरल की नियुक्ति किसने की? भारत सरकार ने की, विधि मंत्रालय ने की। कार्यकाल कितना है? कार्यकाल है तीन वर्ष तक का। शपथ का कोई प्रावधान नहीं है। और सॉलिसिटर जनरल विधि मंत्रालय को अपना त्यागपत्र भेजकर अपने पद से मुक्त हो सकता है। हमने कार्यों की चर्चा की है मित्रों कि ये महान्यायवादी का सहायक है, असिस्टेंट है और इसके सहायक के रूप में मुकदमे लड़ने का काम करता है। यहां से तथ्य पूछे जा सकते हैं कि भारत का प्रथम सॉलिसिटर जनरल कौन। अगर इस तरह का कोई भी प्रश्न आ जाए कि भारत के प्रथम सॉलिसिटर जनरल कौन थे, तो सी के दफ्तरी। भारत के प्रथम सॉलिसिटर जनरल कौन थे? सी के दफ्तरी। ये भारत के प्रथम सॉलिसिटर जनरल थे। और इसी से जुड़ा हुआ प्रश्न आ जाए कि वर्तमान में सॉलिसिटर जनरल कौन, तो वर्तमान में भारत के सॉलिसिटर जनरल है तुषार मेहता। ये वर्तमान में सॉलिसिटर जनरल के पद पर नियुक्त है। तो प्रथम सॉलिसिटर जनरल सी के दफ्तरी, वर्तमान में सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता। एक अंतिम बात और मित्रों, भारत सरकार के इतने सारे सरकारी विभाग है और इतने सारे मुकदमे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में लंबित होते हैं। ऐसी स्थिति में एक अकेला महान्यायवादी सारी की सारी चीजें नहीं संभाल सकता। इसलिए हमने क्या पढ़ा कि महान्यायवादी की मदद के लिए होते हैं सॉलिसिटर जनरल, और सॉलिसिटर जनरल के भी सहायक के रूप में बहुत बड़ी तादाद में अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरलों की नियुक्ति की जाती है। तो आप देखिए इस तरह का एक और पद भारत में प्रचलित है, अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल। कई सारे वकीलों को भारत सरकार और भारत सरकार का विधि मंत्रालय अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल के रूप में नियुक्त करता है, और ये अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल सॉलिसिटर जनरल के सहायक होते हैं। इसका मतलब सबसे ऊपर तो कौन, तो आप कहेंगे महान्यायवादी, और महान्यायवादी के सहायक के रूप में कौन, तो आपका जवाब होगा सॉलिसिटर जनरल। और सॉलिसिटर जनरल के भी सहायक कौन, तो जवाब होगा कि इसके भी सॉलिसिटर, अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल।
इस तरह से आप देखो भारत सरकार के पास पूरी की पूरी वकीलों की एक टीम है मित्रों, वकीलों की एक फौज है। महान्यायवादी एक ही होगा, सॉलिसिटर जनरल कितने ही हो सकते हैं और अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल तो बहुत बड़ी तादाद में होते हैं। और इस तरह से आप कहोगे ये सारे के सारे वकील मिलकर भारत सरकार की तरफ से मुकदमों की पैरवी करते हैं सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के अंदर। तो मित्रों, आज हमने चर्चा की भारत के संविधान के अनुच्छेद 76 के तहत महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल की, और महान्यायवादी के सहयोगी और सहायक के रूप में सॉलिसिटर जनरल और अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल। तो आज के इस प्रकरण को यहीं समाप्त करें मित्रों। आगामी कक्षा में, आगामी video लेक्चर में संविधान और राजव्यवस्था के फिर किसी नए प्रकरण के साथ इसी प्लेटफॉर्म पर वापस हम रूबरू होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।